इस बार Amit Shah के कदम से नहीं बल्कि उनकी मीटिंग से भी Pakistan के कप्तान इमरान खान की घिग्गी बंध जाती है। इसी का नतीजा है कि इधर Amit Shah ने हाई लेवल मीटिंग की, उधर पीएम इमरान खान ने बुलाई बैठक। नमस्कार, स्वागत है आपका Headlines India पर। मैं हूं नवीन चौहान। बड़ा होने वाला है ना सिर्फ कश्मीर में बल्कि पड़ोसी मुल्क Pakistan में भी कुछ ऐसी ही आहट नजर आ रही है। Amit Shah पूरी तैयारी के साथ हैं और Amit Shah की तैयारी से Pakistan को बड़ी दिक्कत होती है। आपको अभी 24 घंटे भी नहीं हुए हैं, ये तो आपको पता ही है कि बैट के साथ वो आतंकी मार दिए जो जवान के रूप में रहते हैं, उनको नेस्तनाबूद कर दिया है भारत ने और कह दिया था कि उठाकर ले जाओ। लेकिन आज पता सबसे बड़ी बात क्या हुई है, अब तक तो Pakistan अपने ऊपर हुए तमाम हमलों को नकार चुका है, लेकिन इस बार इमरान खान के इन कदमों ने यह साबित कर दिया कि Pakistan मान चुका है कि भारत ने उनके ऊपर जबरदस्त हमला किया है, क्योंकि इमरान खान ने ट्वीट कर इस बात को मान लिया है कि उनके ऊपर जबरदस्त हमला हो गया है। उन्होंने गुहार लगाई है, डोनाल्ड ट्रंप से बात की है डोनाल्ड ट्रंप की, लेकिन सवाल यह है अब वो किसी की बात कर लें, होगा कुछ नहीं, क्योंकि जवाब कड़ा मिलेगा। भारत अपने दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब दे रहा है जो सीमा पार नापाक हरकत करने की कोशिश कर रहे हैं। भारत ने एलओसी पर Pakistan ने गोलीबारी करते हुए घुसपैठ करने की कोशिश की थी, जिसके जवाब में भारत ने बैट के साथ आतंकियों को मार दिया है। भारत की इस कार्रवाई पर Pakistan में हलचल मच गई है। बौखलाए Pakistan ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की बैठक बुलाई। Pakistan ने भारत पर आरोप लगाया कि नीलम घाटी में भारतीय सेना ने गोलीबारी की, जिसमें कई लोग जख्मी हो गए। वो तो लगातार आरोप लगाता है, लेकिन आरोपों से हम डरने वाले नहीं। उनका आरोप है कि उनके नागरिक इसमें मारे जा चुके हैं। इतना ही नहीं, Pakistan ने भारत पर क्लस्टर बमों का इस्तेमाल करने का भी आरोप लगाया है। Pakistan ने आरोप लगाते हुए कहा कि जिनेवा कन्वेंशन के तहत क्लस्टर बमों का इस्तेमाल करना गलत है। लेकिन सवाल यह नहीं है कि Pakistan को दिक्कत हो, दिक्कत तो भारत में बैठे कुछ नेताओं को भी है। जी हां, महबूबा मुफ्ती और उमर अब्दुल्ला जैसे कुछ नेता हैं जो लगातार ऐसे ट्वीट्स कर रहे हैं। देख लीजिए कि जमहूरियत की बात करती हैं आज महबूबा मुफ्ती, लेकिन उनको समझ आना चाहिए कि आखिर उनको किस चीज का डर है, हमारी सेना से हमें डर क्यों? डर तो Pakistan को लगना चाहिए। लेकिन महबूबा मुफ्ती भी भारत में रहकर Pakistan का समर्थन करती हैं और इसीलिए उनको डर लगता है। समझा जा सकता है कि भारत इस बार किसी को छोड़ने के कतई भी मूड में नहीं है और इसी को देखते हुए गृह मंत्री Amit Shah, एनएसए अजीत डोभाल और गृह सचिव राजीव गौबा के साथ बैठक की। कश्मीर में अलर्ट भी जारी है और सीमा पर भी तोपें लगातार तनी हुई हैं। Pakistan ने अगर हरकत की तो तोप का मुंह कभी भी भारत खोल सकता है। इसका अंदेशा महज इस बात से लगाया जा सकता है कि जैसे बैठ के 7 आतंकियों को हमने नेस्त नाबूद कर दिया। आप इस वीडियो पर अपनी राय जरूर रखिए, साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। भारत में, पूरी दुनिया में इस वीडियो को देखा जाए और Headlines India को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।